ब्यावर किस वक्त की बड़ी खबर शेंद्रा रोड इस्तित सोमानी नगर में इस्तित एक गत्ते के गोदाम में बीशन आग लगई आग लगने से लाखोर रुपय का नुकसान हो गया आपको बता दे कि करीब 4 लाख के नुकसान की आशंका यहां पर जताई जा रही है दमकल विभाग द्वरा लगातर आग पर काबू करने का प्रयास किया जा रहा है अब तक 2-3 अदिकतर दमकल विभाग द्वरा आग पर काबू करने का प्रयास किया जो की लगातर जा रही है वहीं विदुत विभाग की करमचारी ने भी मौके पर पहुंच कर विदुत सप्लाई को बंद कर दिया है ऐसे में बड़ी खबर की भीशन आग लगी गत्य के गोदाम में जहां पर लाखों के माल की नुकसान होने की आशंका जताई गई है आपको बता दे कि ये रियाईशी इलाका है जो कि सोमानी नगर इलायका है जिससे अफरतफली का माहुल भी लोगों में देखा गया वहीं आजबत की शुत्रबासियों ने आग बुजाने में सयोग भी किया तो आपको बता दे कि इस वक्त की बड़ी खबर दमकल विभाग द्वरा आख पर लगातार गत्य की गोदाम में जो आग लगी है उसको बुजाने का प्रयास निरंतर जारी है लगबक काबू पा लिया गया है और तमाम अधिकारी मौके पर मौजूद है और फिलाल कोई जनहानी हतात इसतर नहीं हुआ है लेकिन कहीं न कहीं माल को नुकसान यहां पर पहुचा है जिसकी आशंका चार लाग रुपे आकी जा रही है तो गत्य के गोदाम में भीशन आग लगी है और आग पर काबू हरने का प्रयास किया जा रहा है सोमानी नगर क यह गटना है जहां पर यह पलक ट्रेडर्स नाम से गत्य का गोदाम है जहां पर यह आग लगी है झाल आग झाल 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 झाल